Hello everyone, I am Bridges. Today we are going to start class 8 math of chapter 1. This name is Visualizing Solid Saves. Solid Saves के बारे में हम काफी classes से पढ़त होए आ रहे हैं. अब यहाँ पर जो हमने अब तक इस्टडी की है 2D Saves. 2D Saves की. अब D means होता है Dimension. जिसमें 2 Dimensions होती है. For Example के लिए Rectangle. Rectangle यह क्या है 2D Saves है. इसको हम आसानी से Seat Paper पर ड्रा कर सकते हैं. And Next यहाँ पर Circle. Circle को हम ड्रा कर सकते हैं. और Next यहाँ पर Triangle. Triangle को भी हम Seat Paper पर ड्रा कर सकते हैं. अब यहाँ पर जो Solid Saves होते हैं वो होते हैं 3D Saves. 3 Dimensions यानि 3D Saves. D Means Dimensions. Dimensions. अब जो जिसमें Length, Breathe and Hide होती है. Length, Breathe and Hide होती है. जो कुछ Space घेड़ते हैं. वो होते हैं 3D Dimensions. यानि की 3 Dimensions. अब यहाँ पर जैसे कि मैं एक बुना रहाँ फिगर. यह क्या है? 3 Dimensions सेफ है. अब नेस्ट यहाँ पर एक Ball लेते हैं. यहाँ पर यह क्या है? Ball भी क्या है? एक 3 Dimensions सेफ है. यहाँ पर हम जब बॉल को यहाँ पर कहीं पर पुट करेंगे. तो वहाँ पर कुछ इसपेस लेगी. तो क्या हो गया? यह हो गया 3 Dimensions. अब यहाँ पर जो 2 Dimensions होते हैं, वह कोई इसपेस नहीं लेते हैं. यहाँ पर यह देखिए. इसको हम आसानी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं. कहाँ पर? सीट पेपर पर. बट जो होते हैं 3 Dimensions. वह क्या होते हैं? वह कुछ इसपेस लेते हैं. वह होते हैं 3 Dimensions. नेस्ट टॉपिक इस व्यू आप सॉलिट सेप. जितनी भी सॉलिट सेप यहानी की 3D सेप होते हैं. उनके अलग-अलग व्यू होते हैं. For example, I have a book. मेरे पास एक book है. अगर इसको आप सामने से देखोगे, तो इसका क्या हो जाएगा यह? फ्रेंट व्यू से. अगर इसको आप टॉप से देखते हो, यहां से. यह क्या है? यह क्या है? इसका साइड व्यूस. यह क्या है? इसका side views. अगर हम इसको सामने से देखते हैं, तो हमयी स्तरा से दिखाइदेगी है. तो क्या हो जाएगा यह? इस फ्रेंट व्यूस हो इपने अब नेयस्ट. अगर हम इसको साइड से देखेंगे यहांपर, तो यह देखियें। तो ही गया है side views, side views हमें इस तरह से दिखाई देगा, हमेंगी इसका side views, अब your next नहीं को अगर हम इसको top से देखते हैं यहां से देखेंगे, तो क्या और यहुत यह house say group, looks like this one, では top view हो तो हम इस तरह से देखेंगे, गया हम इसका- Apa-A 75 point. तो जितने भी solid save होते हैं, उनमें क्या होता है? Bytex, Edge and Face होता है. अब Bytex क्या होता है? Is क्या होता है? And Face क्या होता है? अगर आप नहीं देखिए. यह आपको बुक दिख रहे हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर, एक अबको सामने का दिख रहा है, तो इसके क्या हो गया? ये क्या हो गया? Recent इस क्या हो गया? Face éstज आपЬ अमक्ने सबने बिला, एड्र को फेंच उग नितो है ? आप इड्र क्या होटा यहांपर ये बुक्स यह क्या होती है? troubling कौनर के कौनर पाइंट यह यह वाले यह यहañ usyer allure in some जैसे कि फोड़ वहां पर कुछ थाउमपल पढ़ेंगे किछ और हम पर इस्पयर उस पी झाह में इस टीब हो गया है तो किविधा एक एक तो राह पर मैं तो मुक्छ एक प्रछाय मािमित पांची पर भीब ही फाट इस टाइप पर चुलिब गाह चेपड के परेंगे तो बहाँ पर ये कुछ भी space लेगे, अब next यहाँ पर prism, अब prism में क्या होता है, अब जैसे कि आपने बहुत सारे figure देखे हैं, and जिसका figure, अगर जिसका जो face होता है, वो rectangular होगा, जिसका जो face होगा, वो rectangular होगा, तो you can see, अब देख सकते हो, यहाँ पर जिसका figure होगा, rectangular, तो फिरामिड्स, अब प्रामिड्स क्या होते हैं, यहाँ पर, जो प्रामिड्स होते हैं, वो कई types के, यहाँ पर होते हैं, वो नंब इसको हम किस distinguishable कर सकते हैं यानिकि जिसका जो base होता है जो base उसके according हम यहां पर define करते हैं बेसकि ki यह होते हैं TRAIANGLE type के ही होते हैं िनना जो base होता है वो डिफ्रैंगवाइन की लिए triangular आप triangular pyramid क्या होता है जिसका जो flat section यानिकि जिसका base उसबस है बेस यानि कि triangular type का होगा, इसका जो बेस है वो triangular type का होगा, तो क्या होगा, triangular pyramid, अब next, जिसका बेस, rectangular, जिसका जो बेस है, you can see figure, जिसका जो बेस है, वो rectangular type का होगा, तो वो होगा, rectangular pyramid, अब next है, यहाँ पर, square, अब इसका जो बेस होगा, वो square type का होगा, यानि कि flat section होगा, इसका अब नेस्ट यहां पर पेंटागोनल प्रामिट अब यहां पर जिसका जो बेस है वह पेंटागोनल होगा यानि कि इसमें फाइफ साइड होगी फाइफ साइड होगी फाइफ साइड होगी फाइफ साइड होगा यानि कि इसका बेस फाइफ साइड से होगा फाइफ साइड का next topic is tetrahedron अब tetrahedron के होता है basically एक प्रिज्म होता है business name is triangular prism यहाँ पर यहाँ पर एक difference यह होता है यहाँ पर जितने भी इसके जो face होते हैं वो होते हैं equilatural triangle तो यू can see the figure अप एक figure देख हो यहाँ पर इस figure में यह क्या है catrahedron यहाँ पर यहाँ पर जितने भी triangle है equal to one clock plane a Salaf a cult right until one cię means यहाँ जो ő यहाँ जो everybody life classicalmani life speak dot vertex होता है, यहाँ पर इक corner point होता है इसका vertex, अब इस तरह से यह meet होता है यहाँ पर, तो क्या हो गया यह कौन होता है तो next topic is Euler's Formula, अब Euler's Formula क्या होता है, जितने भी 3D shape होते हैं, यानि कि जितने भी solid shape होते हैं, उनमें एक relation होता है के रिजन होता है उसमें यानि F F means face and B vertices face and vertices इसको हम plus करें and AIDS को minus कर दें तो यहाँ पर 2K equal आता है तो I have a book this is shape of QVoid यह QVoid का shape है QVoid एक solid shape है इस book को हम जहाँ भी put करेंगे जहाँ भी इसको हम रखेंगे तो बहाँ पर एक उसना कुछ space लेगी तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि यह क्या है एक solid shape है अब यहाँ पर अब इसमें आपको देख रहा हो यहाँ पर यह सामने के देख रहा है आपके लिए यह face हो गया यह face हो गया 2 and 3 4, 5 and 6 यह 6 इसके face हो गया तो F equal to 6 F केतना हो गया? 6 हो गया अब नैस आता है vertices vertices means corner point अब इसके corner के point 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह के corner point है this means vertices तो F equal to केतने हो गया है? 8 8 हो गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 है is अब यहाँ पर देखिए is means line segment 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 line हो गया है आपर अब next 9, 10 यह भी एक तरह की line है 11, 12 इस तरह से इसके जो ears हो गया है वो हो गया 12 अब हम Euler's formula के use करेंगे यहाँ पर check करेंगे की face plus base को हम add करेंगे and e को minus करेंगे देखिएंगे की 2 के equal आता है या नहीं आता है अब यहाँ पर देखिए याँ from Euler's formula from Euler's formula from Euler's formula अब यहाँ पर f plus v minus e अब f यहाँ पर क्या दिया रखा है 6 plus 8 minus 12 6 plus 8 is 14 minus 12 equal to 2 अब किसके equal आ गया है यह 2 के equal आ गया hence we can say that this is solid shape तो solid shape पर एक relation होता है face plus vertices minus ace equal to 2 यानि की face plus base को हम add करेंगे and E को यानि की adds को हम minus करेंगे तो 2 के equal आता है तो this is last topic of the chapter visualizing solid shape